हेलो, गुड मॉर्निंग। तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ कुछ खास, यानी कि टेंस। हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे टेंस के बारे में और मैं टेंस के बारे में बनाऊंगा यह वीडियो। इसके पहले भी मैंने टेंस के लिए वीडियो बनाया है, बट छोटा-छोटा वीडियो है, चार मिनट पाँच मिनट का, जो कि स्टूडेंट देखते हैं वीडियो को और कहते हैं कि सर एक पार्ट तो आपका देखा लेकिन अगला पार्ट तो पता नहीं चला कैसे, वो खोजने में उनको दिक्कत हो रही है। तो मैं चाह रहा हूँ कि एक ऐसा वीडियो बनाऊँ जिसमें एक वीडियो के अंदर कम से कम एक पार्ट पूरा अच्छे से वो कंप्लीट कर ले, जैसे कि simple present tense है तो एक वीडियो से वो ख़त्म कर दें। तो simple present tense तो मैं बात मैंने करी है, लेकिन उसके पहले तो हमें ये जानना होगा ना कि टेंस है क्या, आखिर टेंस क्या है जिसको आज मैं सिखाने के लिए आया आपके पास, वो चीज़ क्या है। तो कोई पूछ दे कि बाबू जरा ये बताओ तो टेंस क्या है, तो आपको तो बताना पड़ेगा। तो वो बताइए कि टेंस क्या है। तो देखिए, the change, the change in the form of a verb, in the form of a verb, in the form of a verb according to time, according to time is called tense. Tense क्या है? The change in the form of a verb according to time is called tense. समय के साथ, समय के साथ क्रिया के रूप में परिवर्तन को टेंस कहते हैं। सिंपल, समय के साथ क्रिया के रूप में परिवर्तन को हम क्या कहते हैं? टेंस कहते हैं। अब मैं आपको एग्जाम्पल से समझाऊंगा, ध्यान दीजिएगा, एग्जाम्पल से समझिए। देखिए, S H E K H A R, Shekhar reads a book. Shekhar किताब पढ़ता है। म-, उसके बाद Manju helped the poor, Manju गरीब लोगों की मदद की।
Prince will go, Prince will go home tomorrow. Prince will go home tomorrow. ध्यान दीजिएगा, पहला जो सेंटेंस है शेखर रीड्स अ बुक, ये आपका हो गया simple present tense, जिसमें ये कहता है कि शेखर किताब पढ़ता है। मंजू हेल्प द पुअर, ये हो गया आपका पास्ट टेंस। और Prince will go home tomorrow यानी प्रिंस कल घर जाएगा, ये हो गया फ्यूचर टेंस। देखिए तीनों में वर्ब के फॉर्म्स जो हैं वो चेंज हो चुके हैं। यहाँ पे वर्ब फाइव लगा है, यहाँ पे वर्ब टू लगा है, यहाँ पे विल के साथ वर्ब वन लगा है। तो यही चीज़ हमें सीखना होता है टेंस में कि कहाँ पे हम वर्ब वन लगाएं, कहाँ पे हम वर्ब टू लगाएं, कहाँ पे हम वर्ब थ्री लगाएं, कहाँ पे हम वर्ब फोर लगाएं और कहाँ पे हम वर्ब फाइव लगाएं। ये सब चीज़ सीखना होता है सिंपल प्रेजेंट, मतलब सॉरी, ये सब चीज़ सीखना होता है टेंस के अंदर। और जब ये सीखिएगा तभी आप वॉइस को भी समझ पाइएगा। वॉइस आपके SSC competition, SSC, air force, navy में आते हैं, ये आपके टेंस हो गया, ये सब जनरल कंपटीशन में हमेशा आते रहता है। तो ये मैंने आपको बेसिक बता दिया। अब हम पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ टेंस के बारे में जानेंगे। अब देखिए टाइप्स, अब टाइप्स हम जानेंगे इसके कि इसके प्रकार कितने होते हैं, कितने प्रकार के ये होते हैं। तो आप there are three types of tenses. ये जो टेंसेस हैं तीन प्रकार का होते हैं। लिख दीजिए there are three types of tenses. अब वो थ्री प्रकार के टेंस जो है वो कौन कौन से हैं इसे हम जानते हैं। पास्ट टेंस, जिसको हम क्या बोलते हैं, पास्ट टेंस, पास्ट टेंस जिसे हम बोलते हैं भूतकाल, भूतकाल यानी बीता हुआ काल। उसके बाद आ जाइए वर्तमान में, प्रेजेंट टेंस। प्रेजेंट टेंस को क्या बोलेंगे तो वर्तमान काल, वर्तमान काल। जब प्रेजेंट टेंस हो गया वर्तमान काल, अब हम जानेंगे ये हो गया तीसरा फ्यूचर टेंस, जिसको हम बोलते हैं भविष्य काल। हमने तीनों के टाइप्स जान लिए कि present tense, past tense, future tense. अब हम जानेंगे प्रेजेंट टेंस के टाइप्स। देखिए जी, ये प्रेजेंट टेंस हो गया। प्रेजेंट टेंस के चार टाइप्स हैं, क्या क्या है वो मैं बोल रहा हूँ। प्रेजेंट इन डेफिनिट टेंस, दूसरा है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, present perfect tense, और एक चौथा है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। इस तरह से simple present tense के जो हैं वो चार टाइप्स हैं। तीन टाइप्स पहले लिखवाया था, फिर एक टाइप्स मैंने आपको लिखवा दिया। और ऐसे ही पास्ट टेंस का भी है, जैसे सिंपल प्रेजेंट में था तो प्रेजेंट इंडेफिनिट, पास्ट के भी मैं लिखवा ही दे रहा हूँ चारों। जैसे ही आपने प्रेजेंट टेंस के चार टाइप्स को जाना है, वैसे ही पास्ट टेंस को भी जान लीजिए। ये देखिए, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है, पास्ट परफेक्ट टेंस है and past perfect continuous tense है। पास्ट के भी चार टाइप्स हैं। आगे हम बढ़ेंगे, फ्यूचर में भी चार टाइप्स है, फ्यूचर का भी मैं बता दे रहा हूँ। अब हम लोग फ्यूचर टेंस के बारे में जान लेते हैं। तो पहला जो है फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है।
आप देख लीजिए, जो आप फ्यूचर इंडेफिनिट पढ़ रहे हैं वो कहीं कहीं इसको हम सिंपल फ्यूचर टेंस भी बोल सकते हैं, सिंपल फ्यूचर टेंस भी बोल सकते हैं। फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस हो गया, फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस हो गया, फ्यूचर परफेक्ट टेंस हो गया, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हो गया। ऐसे हमने तीनों टाइप्स के काइंड्स पढ़ लिए। अब आगे हम लोग वन बाय वन करके सबके बारे में सीखेंगे। हमने बारी बारी से सारे टेंस के बारे में जाना आ, कि टेंस कितने प्रकार के होते हैं, टेंस क्या है ये जाना। अब हम लोग simple present tense को पढ़ेंगे। किसको पढ़ेंगे? simple present tense को। लेकिन एक बात मैं आपको बता देता हूँ, simple present tense पढ़ने से पहले आपको फॉर्म्स ऑफ वर्ब जानना होगा, यानी कि वर्ब फॉर्म्स, क्रिया के रूप। क्योंकि आपने शुरू में जो डेफिनेशन पढ़ा था, मैंने जब आपको बताया था कि टेंस क्या है, तो उसी में बताया था कि क्रिया के रूप जो समय के साथ बदलते हैं उसे हम क्या कहते हैं, मतलब टेंस कहते हैं। यही बताया था कि समय के साथ क्रिया के रूप में परिवर्तन को टेंस कहते हैं। तो क्रिया का रूप कौन-कौन सा है, वो जैसे गो है तो गो का वर्ब टू होता है वेंट, उसका वर्ब थ्री होता है गॉन। तो ये सब आपको जानना होगा। ओके, तो सबसे पहले आप वर्ब फॉर्म्स को जान लीजिए। एक बात मैं आपको बता दे रहा हूँ अभी, हाँ, अभी जो स्क्रीन पे आएंगे फोटोज़ वो वर्ब फॉर्म्स के हैं, V one, V two, V three. आपको V one, V two, V three याद करना है बस। यहाँ देखिए वर्ब फॉर्म्स मैंने दो ही वर्ड का लिया है। जैसे गो हो गया तो गो का वर्ब टू वेंट होता है और गो का वर्ब थ्री गॉन होता है। राइट होता है, राइट का वर्ब टू रोट होता है और राइट का ही वर्ब थ्री रिटन होता है। तो ये वर्ब वन, वर्ब टू और वर्ब थ्री ये आपको कम से कम थोड़ा बहुत है उसको याद करना होता है। अच्छा, और याद क्या कीजिएगा, अधिक से अधिक आप ट्रांसलेशन बनेगा तो उसमें यूज़ कीजिएगा तो वो आपको याद हो जाएगा। अब हम बात करेंगे वर्ब फोर और वर्ब फाइव के बारे में। देखिए ये है आपका verb one, verb two and verb three. Go क्या है? वर्ब वन है। गो का वर्ब टू क्या होता है? वेंट होता है। गो का वर्ब थ्री क्या होता है? गॉन होता है। राइट क्या है? वर्ब वन है। राइट का वर्ब टू क्या होता है? रोट। और राइट का वर्ब थ्री क्या होता है? रिटन। तो ये verb one, verb two, verb three मैंने सिर्फ दो ही वर्ड का लिया है। अब इसी दो वर्ड का मैं वर्ब फोर पहला, तो गो का वर्ब फोर क्या होगा?
गो वर्ड था और वर्ब फाइव।
गोइंग। उसमें क्या कर देना है? I N और जी को ऐड कर देना है तो बन जाएगा गोइंग। और गो का वर्ब फाइव क्या हो जाएगा? तो जी ओ ई एस, गोज। समझ में आ गया?